आप अपने दोनों आंखों के बीच, नाक के ऊपर ललाट, माथे की ये जगह, जिसे दसवां द्वार तिल ज्ञान चक्षु मेहराब, very very deep sleep point कहा जाता है। तीसरी आंख या दसवां दरवाजा, दो आंखें हैं, तीसरी नेचुरली बंद है, नौ दरवाजे खुले हैं बाहर से जो दिखते हैं, दो कान, दो आंख, दो नाक, एक मुंह और दो इंद्रियां, ये खुले दिखते हैं, बॉडी के खुले दरवाजे हैं, लेकिन ये दसवां बंद है। तो आपने करना क्या है? आंखें बंद करनी है, गुरु मंत्र, भगवान के वो शब्द जो गुरु ने प्रैक्टिकली करके देखे हों, उसे कहते गुरु मंत्र या नाम शब्द या कलमा या मेथड ऑफ मेडिटेशन। वो ले, ध्यान को यहां लगाएं और फिर अभ्यास करें, पहले जीभा से, फिर ख्यालों से। अगर आपका ध्यान भटक रहा है तो एकांत में जाइए, बंद कमरा कीजिए और उसमें थोड़ा सा बोल के ऊंची आवाज में जाप कीजिए। इससे क्या होगा? जब आप जीभा से करते हैं तो दिमाग और जीभा, जब आप ध्यान से करते हैं सिर्फ दिमाग, लेकिन जब बोल के करेंगे तो आपकी सारी ज्ञान इंद्रियां बिजी हो जाएंगी। आपकी बोलने की शक्ति, सुनने की शक्ति, देखने की शक्ति, सूंघने की शक्ति, स्पर्श, क्योंकि जीभा से बोल रहे हैं तो स्पर्श हो रहा है, आप हाथ जोड़े हैं तो स्पर्श हो रहा है, तो इस तरह दिमाग सुन रहा है। तो सारी शक्तियों को जब आप एक ही शब्द सुनाएंगे तो आखिर उनको हार मान के बाकी तरफ से ध्यान हटा के यहां ध्यान लगाना पड़ेगा, और यही मेडिटेशन है जो भगवान तक लेके जाता है।